नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. Daily news analysis 30 December 2022। आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन कौन सा है चेक करते हैं। वैसे दोस्तों मैं बताऊं, आज इतना कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, फिर भी कुछ न्यूज़ है जिसमें कुछ एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मिलेगा, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक रिमोट ईवीएम से रिलेटेड एक न्यूज़ है दोस्तों, वो देखेंगे। बेसिकली माइग्रेंट्स को वोटिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए election commission of India remote EVM वाली फैसिलिटी लेके आने वाला है, वो देखेंगे। फिर देखिए 5 एशियन कंट्री से आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट एक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट बनाने वाला है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। जनवरी 1 2023 से ये इफेक्टिव होगा। फिर देखिए Haryana government hikes monthly income limit for free treatment at private hospitals. Haryana government कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल्स को मैंडेट किया है कि उन्हें पुअर पीपल को फ्री ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो पहले पुअर पीपल को डिसाइड करने का जो मंथली लिमिट 5000 था उसे 15,000 तक इंक्रीज किया है, तो वो डिस्कस करेंगे। फिर देखिए इंडिया में जितने स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन हैं उनके परफॉर्मेंस को एनालाइज करने के लिए एक स्टडी हुआ था, तो उसका रिपोर्ट आया है। तो ये पता चला कि Tamil Nadu information commission worst performing है, तो इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। वर्ड ऑफ द डे भी देख लेते हैं। Step up one's game. Step up one's game का मतलब होता है टू वर्क हार्डर और परफॉर्म बेटर। आपको और हार्ड वर्क करना पड़ेगा और अच्छी तरीके अच्छा परफॉर्मेंस देना पड़ेगा, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, you need to step up your game if you want a promotion this year. अगर आपको इस साल में प्रमोशन चाहिए तो आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा, you should step up yourself, ठीक है। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप सुपर thanks का ऑप्शन यूज कर सकते हो। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहला news, remote EVM ready to help migrants vote outside states, election commission, GS paper 2 elections में न्यूज आपको काम आएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बोला है कि उन्होंने एक प्रोटोटाइप डेवलप किया है for a multi constituency remote electronic voting machine which would enable remote voting by migrant voters. देखिए क्या है, आप सबको पता है हमारे देश में इंटरनल माइग्रेशन बहुत होता है। इंटरनल माइग्रेशन मतलब क्या होता है? देखिए एक कंट्री के अंदर स्टेट्स के बीच में जब लोग माइग्रेट करते हैं ना, उसे इंटरनल माइग्रेशन बोलते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है स्टेट्स के बीच में माइग्रेशन होने से ही इंटरनल माइग्रेशन बोला जाएगा। अगर स्टेट्स के अंदर डिस्ट्रिक्ट्स के बीच में भी अगर माइग्रेशन हो रहा है वो भी इंटरनल माइग्रेशन है, ठीक है। मेरा कहने का मतलब है, मान लीजिए उत्तर प्रदेश से कुछ लोग आके वेस्ट बंगाल में रह रहा है, वो इंटरनल माइग्रेशन है, कोई डाउट नहीं। At the same time Uttar Pradesh का लखनऊ डिस्ट्रिक्ट से अगर कुछ लोग जाके गाजियाबाद में रह रहे हैं, वो भी इंटरनल माइग्रेशन है, ठीक है। तो हमारे देश में कितना माइग्रेशन हुआ है इसके बारे में एक डाटा मैं आपको बताऊंगा। 2011 सेंसस के हिसाब से ये डाटा है। 2011 सेंसस मतलब काफी पुराना डाटा है, फिर भी देखिए 2021 सेंसस का डाटा अभी तक अवेलेबल नहीं है, इसलिए हमें 2011 सेंसस के बारे में ही बात करना होगा। तो 2011 सेंसस के हिसाब से there are 450 million internal migrants. It An increase of 45% over the 2001 census. तो 2001 सेंसस से कंपेयर करोगे नंबर ऑफ माइग्रेंट्स 45% इंक्रीज हुआ था। मतलब 2011 सेंसस के हिसाब से इंडिया में 45 करोड़ इंटरनल माइग्रेंट्स थे, अब तो 2022 हो गया है, इससे भी ज़्यादा इंक्रीज हुआ होगा। आपको खुद पता चला होगा दोस्तों, आपका जो होम सिटी है, होम डिस्ट्रिक्ट है, उधर आपको ऐसे कई सारे लोग मिल जाएंगे जो दूसरे स्टेट्स का है या फिर दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स का है। अब इनमें से कुछ लोग क्या है, अपना होस्ट सिटी को छोड़ के दूसरे कोई सिटी में या स्टेट में जाके परमानेंटली सेटल हो जाते हैं। पर कुछ लोग क्या है दोस्तों, वो परमानेंटली सेटल नहीं होता है, कुछ टाइम के लिए चला जाता है फिर वापस आ जाता है। ये जो माइग्रेशन है ना, इसे सर्कुलर माइग्रेशन बोलते हैं। मतलब circular migration is the movement of people back and forth between host cities without settling there permanently. आपसे एग्जामिनेशन में सवाल पूछ सकता है सर्कुलर माइग्रेशन क्या होता है, मतलब बिना परमानेंटली सेटल होते हुए जो लोग माइग्रेट करते हैं ना, उसे सर्कुलर माइग्रेशन बोलते हैं। और सबसे ज्यादा माइग्रेंट वर्कर्स आपको मिलेगा अंडर डेवलप्ड रूरल एरियाज में से, and the most marginalised groups such as Muslims, scheduled caste and scheduled tribes, OBCs and other minorities में से है सबसे ज्यादा माइग्रेंट वर्कर्स जो है, क्योंकि देखिए they lack assets like land and are largely illiterate. Unfortunately हमारे देश में जो वल्नरेबल कम्युनिटीज है उनके पास खुद का लैंड नहीं होता है, लार्जली वो इलिटरेट रहते हैं, अनपढ़ रहते हैं। इस वजह से वही कम्युनिटी से आपको सबसे ज्यादा माइग्रेंट वर्कर्स देखने को मिलेगा। And the largest interstate migration sources in 2011 were Uttar Pradesh and Bihar with 83 lakh and 63 lakh migrants respectively. तो सबसे ज्यादा माइग्रेशन कहां से होते हैं दोस्तों, कौन कौन से इंडियन स्टेट्स में से होते हैं? उत्तर प्रदेश एंड। तो डाटा मैंने आपको बता दिया। अब आप सोचिए दोस्तों, इतने सारे माइग्रेंट वर्कर्स हैं हमारे देश में, जब इलेक्शंस होते हैं वो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वोट कर पाते हैं? नहीं कर पाते हैं। मतलब एक sizeable share of population migration की वजह से अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वोट नहीं कर पाते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सुलझाने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बोला है कि हम एक प्रोटोटाइप डेवलप किया है for a multi constituency remote electronic voting machine. मतलब जहां पे भी आप होगा उधर जब इलेक्शंस होगा पोलिंग बूथ में एक remote electronic voting machine equipped होंगे, उधर जाके आप वोट कर सकते हो। बेसिकली मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश का है और आप केरला में आके काम कर रहा है, जब इलेक्शंस होगा उत्तर प्रदेश में तब आप केरला से वोट कर सकते हो। उसके लिए एक remote electronic voting machine setup होंगे बाय द इलेक्शन कमीशन, और ये वोटिंग मशीन का नाम है रिमोट वोटिंग मशीन या फिर multi constituency remote electronic voting machine. अब आपके मन में एक डाउट आया होगा, देखिए मान लीजिए बिहार से कुछ लोग केरला में आके काम कर रहे हैं, अब बिहार के अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करने वाले लोग होंगे ना, तो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो ये रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से वोट कैसे करेंगे? इसके लिए जवाब है दोस्तों, remote electronic voting machines can handle multiple constituencies from a single remote polling booth. एक ही पोलिंग बूथ रहेगा, पर ये जो रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है ये मल्टीपल कॉन्स्टिट्यूएंसीज को हैंडल कर पाएंगे, तो इस बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
वैसे देखा जाएगा तो पोस्टल वोटिंग, सर्विस वोटिंग, ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, पर आपको ध्यान रखना है पोस्टल वोटिंग केवल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए अवेलेबल है, ये जो माइग्रेंट वर्कर्स है इनके लिए अवेलेबल नहीं है। और आर्म फोर्सेस पर्सनल के लिए सर्विस वोटिंग भी अवेलेबल है, ठीक है। पर ये जो माइग्रेंट वोटर्स है वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में अगर वोट करना चाहता है तो ये रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वाला जो सुविधा है वो यूज कर सकते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी से अपना ओपिनियंस मांगा है इस बारे में, और कमीशन का प्लान ये है 2023 में 9 स्टेट्स में असेंबली इलेक्शंस होने वाला है, तब ये इंप्लीमेंट करने का। अगर वो सक्सेसफुल होगा तो 2024 में जो जनरल इलेक्शंस होगा, मतलब लोकसभा इलेक्शंस होगा, उसमें ये फुल्ली इंप्लीमेंट करेंगे। और देखिए 2019 जनरल इलेक्शंस में वोटर टर्नआउट केवल 67.4% था। इसका मतलब यह है ओवर 30 करोड़ इलेक्टर्स वोट नहीं कर पाए थे माइग्रेशन की वजह से। देखिए 2022 है ये, इतना ज्यादा टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुआ है, तो इतने सारे इलेक्टर्स को बाहर रखना ये अच्छा साइन नहीं है। इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इस तरह एक टेक्नोलॉजी के बारे में अभी बात कर रहा है। तो अगर ये रिमोट ईवीएम वाली टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करना है तो कुछ लॉज एंड रूल्स में अमेंडमेंट लेके आना पड़ेगा, जैसे कि the representation of peoples act of 1950 and 1951 में, the conduct of election rules 1961 में and the registration of electors rules 1960 में। ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन ने अभी बोला है वो एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के साथ कोलैबोरेट करके ये multi constituency remote electronic voting machine को डेवलप करेंगे and the modified form of EVM can handle up to 72 multiple constituencies from a single remote polling booth. तो देखिए एक रिमोट पोलिंग बूथ रहेगा, उसमें से 72 मल्टीपल कॉन्स्टिट्यूएंसीज को हैंडल कर पाएंगे ये जो modified form of electronic voting machine जो है। नाउ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स भी मैं आपको बता देता हूं। The Indian electronic voting machine that is EVM was developed in 1989 by Election Commission of India in collaboration with Bharat Electronics Limited and Electronics Corporation of India Limited. तो देखिए ध्यान दीजिएगा, 1989 में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन डेवलप हुआ था by the Election Commission of India. इसके लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया दो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के साथ कोलैबोरेट किए थे। One is BEL that is Bharat Electronics Limited, second is Electronic Corporation of India Limited. ठीक है। Now EVMs were first used in 1982 in the by-election to North Paravur Assembly constituency in Kerala for a limited number of polling stations. अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया होगा क्योंकि मैंने आपको इधर बोला electronic voting machine Election Commission of India ने 1989 में डेवलप किया था, जबकि मैंने आपको इधर बोला EVMs were first used in 1982 in the by election to North Paravur Assembly constituency in Kerala. अब देखिए दोस्तों, इसके पीछे एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मैं आपको बताता हूं।
Election commission of India 1979 से ये प्लान कर रहा था कि ये बैलेट पेपर वाला सिस्टम को हटा के इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लेके आना है। तो ऐसे पायलट प्रोजेक्ट जब एक बाई इलेक्शन हुआ 1982 में North Paravur assembly constituency in Kerala में, election commission of India decide करते हैं 50 पोलिंग स्टेशंस में हम ईवीएम यूज करेंगे। ठीक है, पूरे पोलिंग स्टेशंस में ईवीएम यूज नहीं किया, बैलेट पेपर से ही काम चल रहा था, पर 50 पोलिंग स्टेशंस में उन्होंने एक एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर ईवीएम यूज किया। और हुआ क्या है दोस्तों, कांग्रेस कैंडिडेट हार जाता है कम्युनिस्ट कैंडिडेट से, वो भी केवल 123 वोट से। अब कांग्रेस कैंडिडेट ने केरला हाईकोर्ट में एक प्ली फाइल किया और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को चैलेंज किया। यह बोला कि आप किस तरह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यूज किए 50 पोलिंग स्टेशंस में, जबकि आपने एग्जिस्टिंग लॉज एंड रूल्स में कोई अमेंडमेंट लेके नहीं आया है। देखिए, मैंने आपको इधर बोला था अगर रिमोट ईवीएम यूज करना है तो representation of people act of 1950 and 51 में, कंडक्शन ऑफ इलेक्शन रूल्स 1961 में, रजिस्ट्रेशन ऑफ इलेक्टर्स रूल्स 1960 में चेंजेस लाना है या फिर अमेंडमेंट्स लाना है। जबकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इन सारे रूल्स में कोई चेंजेस नहीं लाया था, उन्होंने 50 पोलिंग स्टेशंस में ये ईवीएम यूज किया था। पर देखिए अनफॉर्चुनेटली वही इलेक्शन में कांग्रेस कैंडिडेट 123 वोट से हार जाता है। तो कांग्रेस कैंडिडेट ने क्या किया, वो हाईकोर्ट में पहुंच गया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इस तरह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यूज नहीं कर सकते करके। पर केरला हाईकोर्ट ने उनका प्ली को रिजेक्ट किया, एंटरटेन नहीं किया। पर कांग्रेस कैंडिडेट क्या किया, वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। 1984 में सुप्रीम कोर्ट ये रूल करते हैं कि ये इलेक्शन फिर से कंडक्ट कराना है, 50 पोलिंग स्टेशंस में अगेन बैलेट पेपर से आपको इलेक्शन कंडक्ट कराना पड़ेगा, क्योंकि ईवीएम यूज करने के लिए आपको एग्जिस्टिंग लॉज एंड रेगुलेशंस में ऑफिशियल अमेंडमेंट्स लेके आना ही आना है। और क्या हुआ, जब 50 पोलिंग स्टेशंस में बैलेट पेपर से फिर से वोटिंग हुआ ना, तब कांग्रेस कैंडिडेट जीत जाता है। इसके बाद पार्लियामेंट 1988 में रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में कुछ अमेंडमेंट्स लेके आते हैं और सेक्शन 61 ये इंट्रोड्यूस करते हैं। तब से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यूज करने के लिए एक अथॉरिटी मिल गया। फिर 1999 में जब गोवा में लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस हुआ, then EVMs were used for the first time in a general election. ठीक है, फिर 2003 में सारे बाई इलेक्शंस, सारे स्टेट इलेक्शंस ईवीएम से ही हुआ था। फिर 2004 में जब लोकसभा इलेक्शंस हुआ, then the Election Commission of India decided to use only EVMs. तो लोकसभा इलेक्शंस जब 2004 में हुआ था ना, केवल ईवीएम ही यूज किए थे। तो आपसे सवाल पूछ सकता है किस लोकसभा इलेक्शन से कंप्लीटली ईवीएम यूज करना शुरू किया था, तो वो है 2004। Now election commission of India जो ईवीएम यूज करते हैं उसमें मैक्सिमम 2000 वोट्स तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। नाउ आप ईवीएम को कैटेगराइज कर सकते हैं M one EVM, M two EVM, M three EVM. अभी जो हम यूज कर रहे हैं ना ईवीएम, वो है एम थ्री ईवीएम। अब एम वन एंड एम टू में क्या डिफरेंस था, देखिए एम वन एम टू जो 2010 से पहले यूज किया जाता था उसमें मैक्सिमम 64 कैंडिडेट्स तक कैटर कर सकता था इंक्लूडिंग नोटा। पर एम थ्री ईवीएम जो 2013 के बाद यूज किया जा रहा है, मतलब जो अभी यूज किया जा रहा है, उसमें मैक्सिमम 384 कैंडिडेट्स इंक्लूडिंग नोटा को कैटर कर सकता है। तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा, एक ईवीएम में 384 कैंडिडेट्स इंक्लूडिंग नोटा को कैटर कर सकता है एम थ्री ईवीएम्स में। तो ये सब कुछ बेसिक डिटेल्स है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में, मैक्सिमम तो आपको पता ही होगा। आई होप आपको रिमोट ईवीएम के बारे में बेसिक आइडिया मिल गया। अगला है RTPCR negative report must for air travellers from 5 Asian countries. GS paper 2 health, GS paper 2 government policies and interventions में न्यूज़ आपको काम आएगा। देखिए दुनिया भर में कोविड नाइन्टीन केसेस इंक्रीज हो रहा है दोस्तों, and precisely Asian countries like China, Japan, South Korea, Singapore, Thailand में केसेस तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। इसलिए ministry of health and family welfare ने कुछ गाइडलाइंस इशू किया है। जनवरी 1, 2023 से इन 5 कंट्री से जितने भी इंटरनेशनल ट्रैवलर्स इंडिया में पहुंचेंगे उनके पास नेगेटिव आरटीपीसीआर रिपोर्ट होना चाहिए। तो जितने भी इंटरनेशनल ट्रैवलर्स हैं उनको सबसे पहले एक self declaration form fill up करना होगा एयर सुविधा पोर्टल में। एयर सुविधा पोर्टल क्या है? बेसिकली एक वेबसाइट है जिसमें आपको सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना है। इसके बाद आपको आरटीपीसीआर टेस्ट रिपोर्ट भी अपलोड करना होगा। Now IATA disappointed. Now this is important for us. क्या है IATA? This is International Air Transport Association. दुनिया भर का 300 से ज़्यादा एयरलाइंस को रिप्रेजेंट करने वाला एक इंटरनेशनल बॉडी है दोस्तों, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन। उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इस डिसीजन को अपोज किया है। देखिए क्या बोला है, India's decision to reintroduce COVID nineteen testing is disappointing and a step backward. तो एक डिसअपॉइंटिंग डिसीजन है इस तरह बोला है, क्योंकि देखिए ऑलरेडी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से इंटरनेशनल ट्रैवलिंग, टूरिज्म वगैरह काफ़ी अफेक्ट हुआ था और इंटरनेशनल एयरलाइंस वगैरह को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। ऊपर से ये टेस्टिंग वगैरह मैंडेट करने से क्या होगा ना, लोग ट्रैवल करना ही बंद करेंगे, ठीक है। तो इसलिए आईएटीए का वाइस प्रेसिडेंट बोला है कि ये डिसअपॉइंटिंग डिसीजन है। सो, पर देखिए दोस्तों, इनका कहने से कुछ नहीं होता, इंडिया को अपनी सेफ्टी देखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए इंडिया जैसा एक पॉपुलस कंट्री में अगर कोविड नाइन्टीन का और एक वेव आएगा तो कितना ज़्यादा नुकसान होगा ये आप सबको पता है दोस्तों। फॉर्चुनेटली बी एफ पॉइंट सेवन इतना ज़्यादा सिवियरिटी इंडिया में क्रिएट नहीं करेंगे, इस तरह रिपोर्ट्स आया है, क्योंकि इंडियंस के अंदर नेचुरल इम्यूनिटी है, ऊपर से हमारा वैक्सीनेशन प्रोसेस भी सही तरह चल रहा है। फिर भी देखा जाएगा तो इस तरह के जो गाइडलाइंस है, इस तरह के जो पॉलिसीज है गवर्नमेंट की तरफ से आना चाहिए, बहुत सही है, ठीक है। Now the announcement is unlikely to have an immediate impact as bookings are done much in advance. अब देखिए आप ही गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट आया है, इसका कोई इमीडिएट इंपैक्ट नहीं होगा क्योंकि लोग बुकिंग्स वगैरह बहुत पहले से करके बैठा हुआ है, है कि नहीं। अब और इंपैक्ट होगा या नहीं ये तो आगे पता चलेगा। Now international air transport association के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स मैं आपको बता देता हूं। एक ट्रेड एसोसिएशन है दोस्तों for the world's airlines, representing some 280 airlines और 83% ऑफ टोटल एयर ट्रैफिक। इसमें 280 लिखा है पर ये 300 से ज्यादा है दोस्तों। इतना ही समझ लीजिए, ग्लोबल एयर ट्रैफिक का 83% को आईएटीए रिप्रेजेंट करता है। अप्रैल 1945 में ये फॉर्म हुआ था। It is the successor to International Air Traffic Association which was formed in 1990। तो देखिए 1919 में international air traffic association form हुआ था, उसका सक्सेसर एसोसिएशन है इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन जो अप्रैल 1945 में फॉर्म हुआ था।
IATA supports airline activity and helps formulate industry policy and standards. तो एयरलाइन इंडस्ट्री में पॉलिसीज वगैरह फॉर्मुलेट करना, स्टैंडर्ड सेटअप करना, एयरलाइन एक्टिविटी को मॉनिटर करना, सपोर्ट करना, ये सब IATA का बेसिक ऑब्जेक्टिव्स है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? Montreal, Quebec, Canada, with executive offices in Geneva, Switzerland. देखिए मॉन्ट्रियल, क्यूबेक, कनाडा, कनाडा का एक प्रोविंस है क्यूबेक, तो उधर IATA का हेडक्वार्टर्स है। अब दोस्तों RT-PCR test के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स मैं आपको बता देता हूँ, ज़्यादा डीप घुसने की ज़रूरत नहीं है, उतना डेप्थ नॉलेज मुझे है भी नहीं। बेसिक डिटेल्स जो आपका एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है वही मैं आपको बताऊंगा। RT-PCR test का फुल फॉर्म है reverse transcription polymerase chain reaction test. Kary Mullis करके एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट ने ये PCR technique को इन्वेंट किया था। इसी इन्वेंशन के लिए इन्हें 1993 में नोबेल प्राइज फॉर केमिस्ट्री भी मिला था। तो इस टेस्ट के अंदर किया क्या जाता है, copies of a segment of DNA are created using an enzyme called polymerase. तो पॉलीमरेज करके एक एंजाइम यूज करके डीएनए का एक सेगमेंट का कॉपीज क्रिएट करते हैं। नाउ इसमें लिखा है चेन रिएक्शन करके। चेन रिएक्शन क्या होता है दोस्तों? Chain reaction signifies how DNA fragments are copied exponentially, one is copied into two, two are copied into four and so on. देखिए मैंने आपको बताया था ना, copies of a segment of DNA को क्रिएट किया जाता है, तो किस तरह वो डीएनए फ्रैगमेंट्स कॉपी होता है ना, उसे ही चेन रिएक्शन बोलते हैं। डीएनए एक से दो बन जाता है, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, इसी तरह, ठीक है। नाउ ये fluorescent DNA binding dye called the probe is added to the DNA which shows the presence of the virus on a fluorometer. तो फ्लोरोमीटर करके एक इंस्ट्रूमेंट इधर यूज किया जा सकता जाते हैं दोस्तों। देखिए क्या होता है, एक फ्लोरोसेंट डीएनए बाइंडिंग आई, फ्लोरोसेंट मतलब समझ रहे हो ना, मतलब कलरफुल, अपने फ्लोरोसेंट स्टिकर्स वगैरह देखा होगा ना, गाड़ी वगैरह में चिपकाते हैं। तो एक fluorescent DNA binding dye use करते हैं जिसे प्रोब बोलते हैं, ये डीएनए में ऐड करते हैं। अब ये ऐड करने से वायरस का प्रेजेंस आपको दिखाई देगा और इसके लिए एक इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, वो है फ्लोरोमीटर। इसे फ्लोरीमीटर भी बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा। पर देखिए दोस्तों, ये जो कोरोना वायरस है ये तो आरएनए से बना हुआ है, डीएनए से नहीं है ना। तो सबसे पहले क्या करते हैं, कोरोना वायरस को डिटेक्ट करने के लिए आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया जाता है using a technique called reverse transcription. And ये reverse transcriptase enzyme converts the RNA into DNA. तो देखिए दोस्तों, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस में एक रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम यूज करते हैं आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करने में, ठीक है। Then copies of the DNA are then made and amplified. फिर copies of segments of DNA create करते हैं, उसे एम्पलीफाई किया जाता है। तो ये सारे प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व है, इसलिए इसे इतना बड़ा नाम दिया हुआ है reverse transcription polymerase chain reaction test. तो एक एक करके आप समझ सकते हो, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन मतलब क्या है, आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करने वाला जो प्रोसेस है। फिर पॉलीमरेज क्या है, पॉलीमरेज बेसिकली एक एंजाइम है जिसमें सेगमेंट्स ऑफ डीएनए का कॉपीज क्रिएट करते हैं। फिर चेन रिएक्शन क्या होता है, जिस तरह डीएनए एक्सपोनेंशियली कॉपी हो जाता है ना, दो से चार, चार से आठ, उसी को चेन रिएक्शन बोलते हैं। तो ये सारे प्रोसेस इन्वॉल्व है, इसलिए इतना बड़ा नाम दिया हुआ है reverse transcription polymerase chain reaction test. I hope आपको समझ में आ गया।
अगला है Haryana government hikes monthly income limit for free treatment at private hospitals. GS paper two health, GS paper two government policies and interventions में न्यूज आपको काम आएगा। देखिए सबसे पहले हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण के बारे में समझना होगा। ये बेसिकली हरियाणा स्टेट का अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी है या फिर हरियाणा स्टेट का प्लानिंग एजेंसी आप बोल सकते हैं, जिन्होंने कंसेशनल रेट्स में लैंड एलोकेट किया था प्राइवेट एजेंसीज को हॉस्पिटल्स सेटअप करने के लिए। तो बेसिकली प्राइवेट एजेंसीज को कंसेशनल रेट में लैंड मिल गया अपना इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए। पर उस वक्त हरियाणा गवर्नमेंट ने इन प्राइवेट हॉस्पिटल्स को बोला था जिन लोगों का मंथली इनकम 5000 से कम है उन्हें आपको फ्री ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा। इतना क्लियर है? तो अब हरियाणा गवर्नमेंट अंडर मनोहर लाल खट्टर साहब ने बोला है कि ये 5000 का लिमिट को हम 15000 तक कर रहे हैं। तो मतलब जिनका मंथली इनकम 15000 से कम है उनको भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स को फ्री ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा। सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स, हॉस्पिटल्स को नहीं, जिन प्राइवेट हॉस्पिटल्स हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण सेक्टर्स में आते हैं उनको। तो देखिए गाइडलाइंस के हिसाब से they need to provide free of cost services to 20% of the total outdoor patients on a first come first served basis. देखिए अगर बहुत लोग आएंगे तो सबको देने की जरूरत नहीं है, केवल 20% को देना है जो सबसे पहले आएंगे। तो first come first serve basis में फ्री ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाएगा। And they also need to reserve 10% of the total beds for free treatment to poor patients. तो जितने बेड्स है उसका 10% free treatment to poor patients के लिए भी रिजर्व करके रखना है। नाउ सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स जितना है दोस्तों, मतलब जिस जहां पे एडवांस्ड टेक्नोलॉजीज वगैरह है, एडवांस्ड ट्रीटमेंट फैसिलिटीज वगैरह है, वो इस स्कीम में इंक्लूडेड नहीं है। अब देखिए दोस्तों, ऐसा नहीं कि कितना भी बिल्ड अमाउंट होगा वो कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। अगर total billed amount 5 to 10 lakh के बीच में है तो hospitals 10% of the total billed amount charge कर सकते हैं। मतलब अगर 6 लाख हो गया तो 60,000 देना पड़ेगा। एंड अगर टोटल बिल्ड अमाउंट 10 लाख से ऊपर है तो 30% हॉस्पिटल्स चार्ज कर सकते हैं। समझ गए? नाउ मैंने आपको पहले बोला सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स के लिए ये एप्लीकेबल नहीं है। फिर भी अगर एक गरीब पेशेंट को सुपर स्पेशलिटी ट्रीटमेंट की जरूरत है तभी एक स्कीम है दोस्तों। एक तो वो एकदम गरीब होना चाहिए, ऊपर से उन्हें रेफर करना चाहिए chief minister, health minister, civil surgeon and district red cross society, तब जाके सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स में भी ट्रीटमेंट अवेलेबल है। And the guidelines also require the setting up of separate counter for poor patients and a separate medical store for the sale of generic medicines. तो देखिए पुअर पेशेंट्स के लिए सेपरेट काउंटर होना चाहिए और उनके लिए सेपरेट मेडिकल स्टोर होना चाहिए for the sale of generic medicine. अब ये जेनेरिक मेडिसिन मतलब क्या होता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इसे जेनेरिक ड्रग भी बोलते हैं। It is a pharmaceutical drug that contains the same chemical substance as a drug that was originally protected by chemical patents. देखिए दोस्तों, आजकल दुनिया में जितने भी मेडिसिन अवेलेबल है वो सारे पेटेंट प्रोटेक्टेड है, मतलब जिस कंपनी ने उस मेडिसिन को डेवलप किया होगा उन्हीं के पास राइट्स है वो मेडिसिन डेवलप करने का, ठीक है। अगर कोई और उसे कॉपी करेंगे तो पेटेंट वायलेशन होगा। तो जब ये पेटेंट टाइम खत्म हो जाता है, ऐसा नहीं कि लाइफ लॉन्ग के लिए पेटेंट देंगे, 3 साल के लिए, 5 साल के लिए, ऐसा रहता है। वो पेटेंट टाइम खत्म होने के बाद उस मेडिसिन में जो केमिकल सब्सटेंस यूज किया होगा वही यूज करके दूसरे फार्मास्यूटिकल कंपनीज वो मेडिसिन को डेवलप कर सकते हैं। तो इसे बोलते हैं दोस्तों generic drug. So the generic drugs are allowed for sale after the patents of the original drugs expire. Because the active chemical substance is the same, the medical profile of generics is equivalent in performance. अब देखिए जेनेरिक ड्रग्स का जो परफॉर्मेंस है ना वो सेम रहेगा, क्योंकि एक्चुअल मेडिसिन में जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट या फिर एपीआई यूज किया होगा ना वही ये लोग भी यूज कर रहे हैं। देखिए एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट क्या होता है, it means the active ingredient which is contained in the medicine. देखिए एक मेडिसिन मतलब पूरा जो टैबलेट है वो मेडिसिन है, अब वो मेडिसिन के अंदर बहुत सारे कंटेंट्स है, तो उसमें एक ऐसा कंटेंट है जो एक्चुअली आपको डिसीज को क्योर करेंगे, उसे एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट बोलते हैं, ठीक है। तो यही एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट ही यूज करेंगे ना दूसरे फार्मास्यूटिकल कंपनीज भी, तो परफॉर्मेंस तो सेम रहेगा। सो समझ रहे हो ना। तो जेनेरिक ड्रग मतलब क्या है मैंने आपको बता दिया। तो जेनेरिक ड्रग में एक चीज ध्यान दीजिएगा, सेम एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट या फिर एपीआई यूज होते हैं। इसके अलावा beneficiaries must have a family identity card और बीपीएल कार्ड और the Ayushman Bharat card to be eligible for subsidised treatment. तो देखिए दोस्तों मैंने आपको बोला ही ये केवल पुअर पेशेंट्स के लिए अवेलेबल है। तो पुअर पेशेंट्स को आइडेंटिफाई करने का सबसे अच्छा तरीका यह है दोस्तों, उनके पास बिलो पॉवर्टी लाइन वाला कार्ड होना चाहिए या फिर आयुष्मान भारत कार्ड जो प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना है उसके अंदर कवर्ड होना चाहिए। अब प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के अंदर जो लोग कवर्ड है वो एकदम पुअर लोग हैं, तो जिनके पास ये सारे कार्ड ऑलरेडी है वो ये सब्सिडाइज ट्रीटमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स इधर बताया हुआ है, आई होप आपको समझ में आ गया। अगला एक रिपोर्ट है दोस्तों, एक स्टडी रिपोर्ट है, Tamil Nadu information commission worst performing in RTI responsiveness, GS paper 2 right to information में ये न्यूज आपको काम आएगा। देखिए सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के अंडर हर एक स्टेट में स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन है, तो इन स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन का परफॉर्मेंस को एनालाइज करने के लिए रिसेंटली सतर्क नागरिक संगठन करके एक एजेंसी ने एक स्टडी कंडक्ट कराया था। तो ये स्टडी का रिपोर्ट अभी रिलीज हुआ है दोस्तों on the performance of information commission in India. तो ये रिपोर्ट के हिसाब से state information commission of Tamil Nadu worst performing है। इनसे जितने इंफॉर्मेशन मांगा था उसका केवल 14% इन्होंने फर्निश किया है। सेकंड वर्स्ट है महाराष्ट्र, केवल 23%, ठीक है। और कुछ स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन ने तो 100% इंफॉर्मेशन फर्निश किया है, मतलब सही तरह काम किया है। These included Andhra Pradesh, Haryana, Jharkhand and north eastern states of Sikkim, Nagaland and Tripura. तो बेसिकली इधर सतर्क नागरिक संगठन हमारा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन और 28 स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन से कुछ इंफॉर्मेशन मांगा था, जैसे कि कितने अपील्स एंड कंप्लेंट्स के साथ आपने डील किया है, कितनी बार आपने पेनाल्टी इंपोज किया है, कितनी बार आपने कॉम्पनसेशन अवार्ड किया है। पर यह सबके बारे में state information commission of Tamil Nadu ने ठीक से जवाब नहीं दिया है। उनका जवाब यह था, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का अप्रूवल के बिना हम ये इंफॉर्मेशन आपको दे नहीं सकते। पर देखिए दोस्तों, आरटीआई एक्ट 2005 के हिसाब से ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है, कोई भी अथॉरिटी ये नहीं बोल सकता कि मुझे स्टेट असेंबली का परमिशन चाहिए तब जाके मैं ये डिटेल्स आपको दे सकता। तो यही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। Now right to information act के बारे में कुछ basic details. Right to information act 2005 mandates timely response to citizen request for government information. अगर आपको गवर्नमेंट से कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए या फिर कोई भी गवर्नमेंट बॉडी से कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको वो एक टाइम फ्रेम के अंदर अवेलेबल कराना है। यही मैंडेट करता है RTI act 2005। And the basic objective of the right to information act is to empower the citizens, promote transparency and accountability in working of government, contain corruption and make our democracy work for the people in a real sense. तो बेसिकली हमारा डेमोक्रेसी एक रियल सेंस में काम करने के लिए, करप्शन को कंटेन करने के लिए, गवर्नमेंट प्रोसेसेस में ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी लाने के लिए, सिटीजन्स को और एम्पावर करने के लिए right to information act enact किया था। नाउ सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। आरटीआई एक्ट 2005 के हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2005 में सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन एस्टैब्लिश किया था। वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, ध्यान दीजिएगा। इस कमीशन में एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर रहते हैं and not more than 10 information commissioners भी रहते हैं। ये सब आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं। तो मैक्सिमम इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स कितना हो सकता है? 10। They are appointed by the president on the recommendation of a committee consisting of. अब देखिए, central information commissioner and members को अपॉइंट कौन करते हैं? President of India. President of India को रिकमेंडेशन देते हैं एक कमिटी। वो कमिटी में कौन कौन है? चेयरपर्सन है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, फिर leader of opposition in the Lok Sabha है and a union cabinet minister है nominated by the prime minister. Now इनका टर्म ऑफ ऑफिस कितना है? Chief Information Commissioner and an Information Commissioner shall hold office for such term as prescribed by the central government or until they attain the age of 65 years, whichever is earlier. Very important point. आपको ध्यान रखना है, इनका term of office central government decide करते हैं। मैक्सिमम 65 इयर्स तक हो सकता है, ऐसा नहीं 5 साल के लिए, 3 साल के लिए, ऐसा कुछ नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेंगे। वैसे मैक्सिमम एज 65 है and they are not eligible for reappointment also, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। अब इनका पावर्स एंड फंक्शंस भी देख लेते हैं। It is the duty of the commission to receive an inquiry into a complaint from any person regarding information requested under RTI 2005। So RTI 2005 के अंडर अगर कोई भी सिटीजन कोई भी एक पब्लिक अथॉरिटी से कुछ इंफॉर्मेशन मांगा और उन्हें सेटिस्फैक्ट्रली जवाब नहीं मिला, तब वो कंप्लेन कर सकते हैं। तो वो कंप्लेन के बारे में इंक्वायर करना, ठीक है, उन कंप्लेंट्स को रिसीव करना, ये सब इस कमीशन का काम है। And the commission can order an inquiry into any matter if there are reasonable grounds. Reasonable grounds मतलब क्या होता है? मतलब देखिए, अगर उनको लगता है कि एक जेन्युइन केस है, उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, तो ऐसे मैटर्स के ऊपर इंक्वायरी ऑर्डर करने का पावर है कमीशन के पास। एंड सुओ मोटो पावर भी है। सुओ मोटो पावर मतलब क्या है? सुओ मोटो मतलब एट ओन अकॉर्ड, किसी से कंप्लेन रिसीव करने की जरूरत नहीं है। अगर सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन को ये लगता है कि कहीं पे गलत हो रहा है, तो वो अपने आप भी एक ऑर्डर इश्यू कर सकता है, ठीक है। And while inquiring, the commission has the powers of a civil court in respect of summoning, requiring documents etcetera. तो एक सिविल कोर्ट के पास जितने पावर्स है, जैसे कि लोगों को सम्मन करना, कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगना, ये, ये सब सिविल कोर्ट्स का पावर है। तो ये सिविल कोर्ट का पावर ये सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के पास भी है। तो दोस्तों दैट्स इट. आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.